माम सच्चाई सिफ इतनी है कि ये पूरा एपिसोड स्टार्ट हुआ था 2nd of April से जब ये लड़की इंदर से गोल्स जिम में मिली थी इंदर से गोल्स जिम में मिली थी गोल्स जिम में तो ये लड़की मिली थी गोल्स जिम में में वोक्ट अप टू हिम और आप बहुत फिटनेस फ्रीक हैं मैं अफॉर्ड नहीं कर सकती गोल्स जिम का अनदर में तो मैं बहुत काइड अगर आप मुझे थोड़ा इंस्ट्रक्ट करें तो इंदर टोल मी कि उसने एक ब्लंट आंसर दिया था कि मैं मैं ऐसे तो कुछ आपको नहीं बोल सकता क्योंकि अगर आप जिम नहीं आओगे तो मैं कहीं बाहर आके आपको इंस्ट्रक्ट नहीं करूंगा तो लेट मी गो होँप लेट मी जस कंफर्म इस विए और यू लेट यू नहीं बोला गया और उसके नेक्स देए इंदर ने अचानक से मुझे बोला कि आरे यार एक लड़की है जो मेरे जिम में है शी वांटेड है तो मैं क्या करूं कैना इंड गॉल हर हों तो मैंने बोल प्रांट गॉल हर ने अचानक से मुझे लेट मैं नहीं आप जाता है तो मैं अगर को यह बोला वांटा है कि वह आपको इस हीरो के आपजिट लांच कर रहा हूं तो अगर मैं किसी से हेल्प मांगती हूं तो वह अगर मुझे कोई हेल्प करेगा तो मैं उसको रिवर्ट कर कि येस सर बोल रही थी उसको इंदर ने उसको जब डाइक चार्ट देना शुरू किया देन शुरू कि अरे मैं यह नहीं कर सकती में वह नहीं कर सकती आप ऐसे कैसे मदद कर रहे हो यह वो तो वी केप्ट कॉएट इंदर को यही बोला था कि प्लीज आप इससे डिस्टेंस र अब यह नहीं करेगा और वैसे भी अगर वह आज एक ट्रेनर अपॉइंट करती है तो शील आप टूस्पेंट अलोड अमनी यह एपिसोड खतम हो गया देन देर वाज एससाइलन्स फो टूड़ देज शी चेप गॉलिंग बट इंदर ने बहाना बना दिया कि यार मैं सब कुछ मैं हांडल करती हूं ही इफ यह थो रिवर्ट तो समबडी ही तेल्स मी अराउं ट्वेल इन देर नाइट अफ फोर्थ यह एस आ डों रिमेंबर इट शो शापली थर्ड यह फोर्थ था अर्फ फोर्थ था फ्रम हर मैं अनमबर वाट्सप पर मैं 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 लग आपके बिना नहीं रह सकती मैं यह हूं मैं यह कर लूंगी मैं वह कर लूंगी तो वी डिन्ट रिस्पाउंड टुए इसा आजकल की लड़किया ऐसा गलती कर देती हैं या कुछ पर उसके ठीक पाच मिनिट बाद उसने फोटोग्राफ बेजना शुडू कर दिया अपने ह नियमा शुडू कर लूजो कर दो तो पांके बताओब रस जो आपकी लड़की तो उसा दो बात कर रह थे उन्होंने स्टेटमेंट दिया उस लड़की को कि आप क्यूं ऐसा कर रह हूं आपको मैंने अपने ऐसा ने एसा प्रण यापक लाख बाद था प्रतोग्राब हर द इंदर के फोन में डाउनलोड है उस पे मैंने इसके सारे sms और फोन ब्लॉक कर दिये एक नमबर से उसने 119 कॉल्स किये दूसरे नमबर से उसने 99 कॉल्स किये और मेसेज़े शायद छे से साथ भेजाता हूँ अप्लीज मेरे घर आजाओ आप मुझे सुला जाओ मैं आपके बिना जिन्दा नहीं रह सकती यह वो यह वुष तो इट वो एपिसोड खतम हुआ अब इन 2-3 देज में मुझे नहीं पता कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ बट इंदर वस नॉट अट हो मेरे से उससे लड़ाई होगी थी इसी परपस से तो I shifted to my mother's flat with my baby तो I told him either you sort it out और I will sort it out ना उस दर्मयान उसके और उस लड़की के बीच में क्या हुआ मुझे नहीं पता बट बाद में जब दो दिन बाद इंदर घर आय तो मुझे पता चला कहीं से कि वो उसके घर पे ठहरे वे थे, इस लड़की ने कुछ बोला था, ऐसा कुछ किया था, तो वो वहाँ ठहरे वे थे, but yes, when he was there, he was constantly talking to me on the phone, for asking me to come back and all that, and he didn't sound drunk at all, he was in his senses, everything was okay, so the day I came to know, that was the 22nd of April, that Inder had been there in her flat, now on the 22nd of April, I went to her flat, she stayed in RTO, मैंने उसको बहुत सम्झाय है, मैंने का, आप क्यू कर रही हैं ऐसा, ठीक है, my husband is in this line, you want to come into this line, you want to get famous, everything, there was a fling for two days, I understand, but do you really think that he's going to leave his family and come to you, think about it, you also come from a family, you are also answerable to your parents, no matter what your age is, your family, she didn't listen to me, instead of that, she told me, कि जा तू अपने पती को समाल, मुझे मत बोल कुछ, ठीक है, तो जब मैं नीचे उतर रही थी, तो वहां के वाच्मेंन ने मुझे बुलाया, उन्होंने मुझे ये स्टेट्मेंट दी, उस गर्ल के खिलाफ, कि मैम, आपके हजबन को हमने देखा है, बहुत पिक्चरों में देखा है, ये लड़की ऐसी ही है, तो आप प्लीज अपने हजबन को जितना जल्दी इस चुंगुल से निकाल सकते हो, आप निकाल लो, क्योंकि अभी दो दिन आपके हजबन थे, उसके पहले कोई और था, और इस स्वाइटी के सेकेटरी इनको इसलिए निकालते हैं, क्योंकि ये हर चीज बड़ी साइलेंटली करती है, अगर आपके गर में तमाशा होगा, हंगामा होगा, तब ना आप आक्शन लोगे या सेकेटरी आक्शन लेगा, एनिवेज तो उस वाच्मेंट ने मुझे आगे बोला, कि माम आप आए थे, प्रूफ छोड़ने के लिए आप रेजिस्टरी में एंट्री कर दो, कि कल के दिन कुछ होता है, तो पुलिस आईगी तो मैं स्टेट्मेंट दे सकता हूँ, मैंने वाई एंट्री भी किये ओन दे 22nd, अब लोगने लिए यह विन दे आप, इंदर वाज अन आर फ्लाट, गल यह विस तो इन मादर, अब उसके बाद 22nd कुछ भी निए उगा, विविश्वेज तो 23rd कुछ आप गाभा, the entire society saw it you know वो आती है bags full of alcohol के साथ now when this fight started I want to clear this because since every bank account of Inder is handled by me his ATM card is with me मैंने उसके accounts nil कर दी थी अभी भी आप अगर चेक कर वाओगे तो उसके account में शायद 20 या 25 रुपे होंगे just to be the safer side 23rd and 24th was a dry day now this girl walks up and gets the booze from black comes into my society goes up in my society lets my husband drink, she was also drinking they both were upstairs they were drinking और कोई हंगामा ने था, कुछ ने था होटल से खाना मंगाया जा रहा था everything was as smooth as that कि उस समय ये पिक्चर मिल रहा था कि wife separate हो चुकी है and this girl is there I would not lie, this is exactly what happened 23rd को ये सब हुआ 24th के morning से Indar started messaging me कि I am in deep shit I am drinking alcohol I have done a blunder please come back home I don't want to be into all this please take me out मैंने कोई response नहीं दिया क्योंकि उस समय में इतनी अंगरी थी इतनी गुसे में थी कि मत्तब एक तो he was cheating in this way and secondly he's asking me to help him तो मैंने कोई response नहीं दिया उनको तो around I think 1.30? 1.30 बहुत जोर से आवाज आई उपर तो हम लोगों ने मेरी और मेरी मॉम ने सोचा कि मेभी कुछ फ्लाट में गिरा होगा और संथिं लग दा and एक चीज़ बहुत अमेजिंग है इस बिल्डिंग की कि हमारे फोर फ्लोर है और चारे फ्लोर में अगर कुछ गिरता है ना तो सबको पता चलता है कि कुछ गिरा है सबकी conversations भी सुनाई देती है this is the most important part of this entire case which can save my husband अगर कोई किसी से लड़ेगा भी ना तो उसका पूरा conversation सुनाई देगा आपको चिल्ला चिली तो बहुत धूर की बात है नॉर्मल लडाई जो होती है तो वो लड़की फिर पांच मिनट बाद मेरे मॉम के दरवाजे पे आई और चिल्लाने लगी अरे आपके husband ने हाथ काट लिया है and there's blood all over please आप आकर के अपने husband को बचा लो and all that so I just gave her a statement I said सामने election हो रहा है cops खड़े है police van खड़ी है आप रहरी थी उनका responsibility लेके तो अभी वो मर रहे हैं तो कौर responsible है I asked her to take help from the cops instead of doing that that woman runs up again 10 minute हो गया 15 minute हो गया कोई police नहीं आई I called the police police आई police के साथ में उपर गई police को मैंने बोला कि ऐसे से situation है police ने blood देखा सब कुछ देखा police उनको ले गई वर्सोवा police station उन्होंने जो कुछ भी मुझे बोला होगा ठीक है उन्होंने बोला आप divorce ले लो ये लो ले लो मैंने police को बोला कि ये अभी suicidal हो रहे हैं ये दोनों नशे में हैं आप इनकी मदद करें मेरे divorce क्या होगा क्या नहीं होगा and that was my complaint I was trying to save lives मैं अपने husband के against complaint नहीं करने गई थी आज के दिन अगर इंदर मर जाता या वो लड़की मर जाती तो कोई मर जाता ठीक है? तो उन्होंने बोला हम handle कर लेंगे आप जाओ तो मैंने बोला आप मुझे NC नमबर दे दो तो उन्होंने बोला आज election है कल आना हम चले गए half an hour back then entire society saw वो इंदर के साथ वापिस आई हसते खेलते वापिस आई दारू के बोतलों के साथ वापिस आई उपर अपार्टमेंट में गई उन लोग ने फिर से खाना order किया खाना खाया सब कुछ किया around 10, 11, 11, 30 वो लड़की आराम से गई मेरे society वालों ने देखा कि वो गई उसको कोई भगाया नहीं या कुछ नहीं अब उसका claim ये है कि 23rd के रात को उसके साथ रेप हुआ 24th को उसके साथ रेप हुआ physically abused हुई वो अब मुझे बताओ आप लोग सब कोई इंदर को जानते हो उसका built जानते हो उसका strength जानते हो वो लड़की की जो body है या जो भी है 6 फुट आदमी नशे में अगर किसी को physically assault करेगा तो वो लड़की चिलाईगी नहीं और अगर वो लड़की चिलाईगी प्रोटेस्ट में तो क्या सुसाइटी वालो को नहीं पताचलेगा नेवर को नहीं पताचलेगा अज मेरे साथ अगर रेप होगा किसी सुसाइटी में तो चिलाऊंगी नहीं या मेरे को भगवान ने ऐसा कि मुझे इतना स्ट्रेंथ बेर करने की शक्ती है वो लड़की आराम से आई उन्होंने चाजस डाले हैं इंदर की कैप्टिव करके रखा दो दिन आप जब होटल से खाना मंगा रहे हो आप जब याशी कर रहे हो जा रहे हो आ रहे हो गूम रहे हो उस लड़की के साथ तो कितने लोगों ने उसको पॉप टेप्स के बाहर देखा है खाना काते वे या जो भी करते वे आई डोंट नो तो आप कैप्टिव कहां से हुई और जब पुलिस आपको 24 को लेके गई तब आपने पुलिस को स्टेट्मेंट क्यों नहीं दिया कि यह आदनी मुझे कास्टिंग काउच पे फसा रहा है मेरा रेप कर रहा है रात में मेरा रेप किया और अभी मुझे कैप्टिव बढा के रखा हुआ है आप पुलिस टेशन भी गई आप पुलिस वान में भी गई हम लोगों ने यहां के ओफिसर्स को बोला जो डूटी पे थे उस लड़की को बोला कि अगर तुमाहें साथ कुछ गलत हो रहा है तो पुलिस को बताओ उसने तब कुछ नहीं बोला क्योंकि वो खुद इतने नशे में थी आपको आज में अगर if I belong to a good family I am asking all of you this question if I belong to a good family I can fall in love with a married man but the moment I see that he is drunk and he is suicidal and police has already taken me away from his house I will be a fool to come back to his apartment what is the reason behind it कि वो वो आपस आई उसके साथ उसको अपनी जिंदगी से कोई डर नहीं था और आज वो क्लेम कर रही है जब यहां से निकल गई तो पाच बज़ जाकर के बोल रही है कि मेरे साथ रेप हुआ है मेरे साथ ऐसा हुआ है मेरे साथ ऐसा हुआ है आप यहां से निकल गई यह आप किसके साथ जाकर के सोई है आपने क्या किया है वो हमको क्या पता है आप तो मेरे हस्बन को फसा रहे हो यहाद एप है यहाद आपने क्यार प्याओ